अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के बैनर तले स्थापना दिवस के अवसर पर वाहन रैली निकाल durg कलेक्टर के नाम लंगूरवीर मंदिर से कब्जा हटाने के लिए ज्ञापन सौंपा गया। इस दौरान परिषद के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने कोठारी नर्सिंग होम के सामने सामूहिक हनुमान चालीसा कर विरोध जताया। वर्षों से durg के शनिचरी बाजार स्थित लंगूरवीर हनुमान मंदिर की जगह को कब्जा कर अवैध निर्माण कराए जाने को लेकर कोठारी नर्सिंग होम के संचालक से विवाद होता रहा है, जिसमें कानूनी लड़ाई भी शामिल है। वहीं मंदिर समिति ने आरोप लगाते हुए बताया कि जैसे जैसे मंदिर का जीर्णोद्धार किया गया वैसे वैसे कोठारी नर्सिंग होम ने भी अपना निर्माण कराया, जिसके विरोध में अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के बैनर तले राष्ट्रीय बजरंग दल के पदाधिकारियों ने कोठारी नर्सिंग होम के सामने बैठ सामूहिक हनुमान चालीसा पढ़ अपना विरोध जताया। बताना चाहेंगे कि 24 जून स्थापना दिवस पर अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद राष्ट्रीय बजरंग दल ने वाहन रैली निकालकर अपना आगाज किया है। प्रेस वार्ता लेकर अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद राष्ट्रीय बजरंग दल की 14, 15, 16 जून माउंट आबू की अखिल भारतीय बैठक में देश के हर जिला, तहसील, वार्ड एवं ग्रामों में एक लाख हनुमान चालीसा केंद्र खोलने का लक्ष्य को लेकर अखिल भारतीय बैठक में chattisgarh प्रदेश के नवीन पदाधिकारी नियुक्त किया गया, जिसमें राष्ट्रीय बजरंग दल के प्रदेश अध्यक्ष कृष्णा राव, अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के प्रदेश महामंत्री महेंद्र साव, राष्ट्रीय बजरंग दल प्रदेश महामंत्री विक्रांत शर्मा एवं प्रदेश उपाध्यक्ष भुवनेश्वर सेन, हिंदू हेल्पलाइन प्रदेश महामंत्री हेमंत साहू को नियुक्त किया गया। इस मामले को लेकर संगठन के पदाधिकारियों ने और नर्सिंग होम के संचालक ने प्रतिक्रिया दी है।
पृथ्वी में दो ही लंगूरवीर के मंदिर हैं, एक नेपाल में है, दूसरा durg का ये सनिचे बाजार में है। और ये मंदिर, ये देवी का भाई कहलाता है, लंगूरवीर को देवी का परम भक्त कहलाता है। ये बहुत पुराना मंदिर है, इसके शासकीय रिकॉर्ड में भी कहीं उल्लेख नहीं है। काफ़ी पहले से मंदिर यहाँ स्थापित है, एक सदी से पहले ये शासकीय रिकॉर्ड जो हमारे पास उपलब्ध है उसमें लिखा है। मंदिर बहुत जर्जर अवस्था में था, सामने में इन्होंने कब्जा करके मंदिर का जो मुख्य दरवाज़ा इसी तरफ खुलता था शुरू से, लेकिन पिछले सैंतीस साल पहले इधर से इन्होंने बंद करके यहाँ पे छोटा सा कच्चा नर्सिंग होम बना दिया। उसकी भी घटना अलग चली, उसमें भी कई विरोध हुआ। बाद में समय के आधार पे लोग मंदिर को जानते नहीं थे। जब हम लोगों ने भी 2008 में जब मंदिर का निर्माण शुरू किए तो जैसे जैसे मंदिर का निर्माण बढ़ता गया, भ्रष्ट प्रशासन ने इनको भी अनुमति दे दिया कि आप भी जीर्णोद्धार करो। हमारे मंदिर के साथ साथ इनका भी जीर्णोद्धार शुरू हो गया। हम लोगों ने आठ बार सड़क आंदोलन किए, काफ़ी बड़ा आंदोलन हुआ, लेकिन प्रशासन के ना तो कान में जू रहेगा, ना किसी राजनेता ने कुछ बोला, और ये बढ़ता गया। और जब हमने गुंबद विशाल बना लिया ऊपर, सामने वालों का कहना था जितने आप ऊपर जाओगे उतने ऊपर हम भी बढ़ाएंगे। और आज आप देख रहे हो मंदिर का गुंबद जो इतना खूबसूरत है, पानी की टंकी ने उसको ढक दिया है। हमने काफ़ी प्रयास किया, हताश हो गए, निराश हो गए। अब बाकी सब हमने लंगूर के ऊपर छोड़ दिया कि अब जो कुछ होगा भगवान आप ही कराएगा। हम तो पैंतीस साल लड़ लिए और ये ऊपर वाले की देन है कि आज बजरंग दल के हमारे भाई आए यहाँ पे, और हमें पूरी उम्मीद है बजरंग दल के ऊपर कि एक दिन आएगा जब डॉक्टर कोठारी साहब को मोह माया त्याग के इस जगह को छोड़ के हमारे मंदिर के मुख्य दरवाजे को खोलना पड़ेगा। अगर हमारा मंदिर का मुख्य दरवाज़ा खुल जाता है तो हमारी बहुत सारी समस्याएं, देश के एकमात्र मंदिर को जीवंत रखने की बहुत बड़ी समस्याएं पूरी हो जाएंगी। बस मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ।
मंदिर प्रांगण को कब्जा करके इन्होंने रख लिया है। ये हमारा मुख्य द्वार है पैंतीस साल से, इसको इन्होंने कब्जा करके रखा है। हमने ये सुनिश्चित किया है कि हर मंगलवार को, जब तक ये दरबार द्वार नहीं खुलेगा, हर मंगलवार को इसी जगह में बैठ के हम हनुमान चालीसा करेंगे सौ डेढ़ सौ लोगों की जनसंख्या में। और उसके बाद अगर हमारे हमारी सहनशीलता खत्म हो जाएगी तो हम खुद बाबरी मस्जिद की तरह इस द्वार को ढहा देंगे। जय जय श्री राम, जय जय लंगुरवा।
जैसा कि लंगूरवीर मंदिर का ये मुख्य द्वार 35 साल से बंद है, तो इसको लेकर के हम आंदोलन कर रहे हैं और भविष्य में राष्ट्रीय बजरंग दल उग्र आंदोलन करेगा और राष्ट्रीय बजरंग दल इसके लिए उग्र आंदोलन करेगा और पूरे प्रदेश के कार्यकर्ता आकर के आगे अगर हमें मार्ग मिल गया तो ठीक है, नहीं तो राष्ट्रीय बजरंग दल स्वतः द्वार मुक्त कर देगा, द्वार खोल देगा, मंदिर का द्वार हम स्वयं खोल देंगे।
एक धक्का और दो, मुख्य द्वार खोल दो।
कोई बता देना चाहूँगा कि ये 35 साल से इस चीज़ में विवाद कर रहे हैं, लेकिन हमारे पास पूरे दस्तावेज है। हमने ज़मीन खरीदी है, ज़मीन के बाद इन्होंने उसमें विवाद करने के लिए कोशिश करी थी तो हमने लोअर कोर्ट में केस जीता है, उसके बाद अपर कोर्ट में केस जीता है, उसके बाद हाई कोर्ट में केस जीतने के बाद ये नर्सिंग होम एक रेनोवेट हुआ था। पहले nursing home, Kothari nursing home तीस साल से है और तीस साल से ये लोग मतलब उस चीज़ में विवाद कर रहे हैं कि मुख्य द्वार है। ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे को परमिशन मिली हाई कोर्ट से, हमने केस जीता, उसके बाद हमने नगर निगम से परमिशन ली, बिल्डिंग परमिशन मिलने के बाद ही इसको रेनोवेट किया गया है और बिल्डिंग परमिशन के मिलने के हिसाब के हिसाब से इसको रेनोवेट किया गया है। तो ये लोग जो कह रहे हैं कि जो नोटिस आया नगर निगम का अवैध है, देखिए अगर आप एक एप्लीकेशन दोगे तो नगर निगम कोई भी एप्लीकेशन आपको वापस देगा, उसको हम आप प्रूव करके दिखाइए। नगर निगम ने ही हमको परमिशन दी है और कोई चीज़ पैसे को लेके और इस चीज़ को लेके नहीं हुई है, सब चीज़ें कानूनी ढंग से और लीगल ढंग से हुई हुई है। ये जो आके धमकी दे रहे हैं ये तोड़ देंगे, आपको ये भी बता देना चाहूँगा कि ज़मीन हमारी ज़्यादा थी, उन्होंने रिक्वेस्ट किया था तीस साल पहले कि प्रदक्षिणा के नाम पे तीन फीट की जगह छोड़ दीजिए, आप मंदिर के प्रदक्षिणा लगे। तो हमने तीन फीट की जगह छोड़ी थी हमारे पापा ने, और उन्होंने उसमें दीवार खड़ी कर दी थी। तब से वो नारा लगा रहे हैं, मुख्य द्वार है, ये द्वार है। मैंने आरटीआई डाला था और मेरे पास भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स है कि मंदिर के नाम पे प्रदक्षित कोई भी जगह नगर निगम में एंट्री नहीं है कि मंदिर की जगह कितनी है, क्या है। एक मूर्ति रख देने से मंदिर नहीं बन जाता है। मंदिर बनने के लिए उसकी एक परमिशन होती है। अयोध्या जैसे बना है, मैं यही बोलना चाहूँगा, अयोध्या सुप्रीम कोर्ट की परमिशन के आने के बाद भी बना है। वैसे ही कोठारी नर्सिंग होम बना है, ये भगवान की कृपा से ही बना है और ये पूरी हमारी परमिशन के साथ बना हुआ है। प्रशासन इसके लिए सजग है। आप लोग ने ये चीज़ प्रेजेंट कर दी है, आप लोग के पास रिकॉर्डिंग है, जिसे शासन प्रशासन इसमें एक्ट करेगा। शासन प्रशासन कोई चीज़ को कानून को तोड़ने थोड़े देगा। हमको कानून पर प्रशासन पर पूरा विश्वास है, क्योंकि हमारी सारी चीज़ें प्रशासनिक ढंग से ही चल रही है।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.